मनोज पब्लिकेशन प्रस्तुत करता है All-in-One Computer Course. इस Multimedia CD के द्वारा आप Windows XP किसी एक विकल्प को माउस द्वारा क्लिक करके चुली. Photoshop नई फाइल बनाना Adobe Photoshop एक Graphic Editor Software है जिसमें आप Digital Image बना सकते हैं और उसमें परिवर्दन कर सकते हैं. Photoshop खोलने के लिए Start पर क्लिक कीजिए. Programs पर क्लिक करें. Adobe Photoshop 7.0 पर क्लिक कीजिए. अग आपके स्क्रीन पर Photoshop खुल जाएगा. File menu पर क्लिक कीजिए. New पर क्लिक कीजिए. OK पर क्लिक कीजिए. Box बनाने के लिए Rectangular Mark You Tool पर क्लिक कीजिए. Work Area में Mouse के Bind बटन को दबाईए. और इसे ड्राइब कीजिए. Rectangular Box में टेक्स्चर डालने के लिए Gradient Tool पर क्लिक कीजिए. अब Box के अंदर क्लिक कीजिए. अब Box में नीचे क्लिक कीजिए. Rectangular Box में टेक्स्चर डाल दिया गया है. File को Save करने के लिए File Menu पर क्लिक कीजिए. Save पर क्लिक कीजिए. File Name Edit Text पर क्लिक कीजिए. Box टाइप कीजिए. Save पर क्लिक कीजिए. आपकी File Save हो चुकी है. Next पर क्लिक कीजिए. File Open करना Photoshop में बनी File खोलने के लिए File Menu पर क्लिक कीजिए. Open पर क्लिक कीजिए. Harvest नाम की File को चुनिए. Open पर क्लिक कीजिए. आपकी File Photoshop में खुल चुकी है. Next पर क्लिक कीजिए. Image को चोटा या पढ़ा करना. Photoshop में आप अपनी आविशक्ता अनुसार Image का Size चोटा पढ़ा कर सकते हैं. File का Size पदलने के लिए Image पर क्लिक कीजिए. Image Size पर क्लिक कीजिए. Width Edit Text पर क्लिक कीजिए. 200 type कीजिए. OK पर क्लिक कीजिए. अब आप देखेंगे कि Image का Size चोटा हो गया है. Next पर क्लिक कीजिए. Brightness और Contrast अजिस्ट करना. Photoshop में हम अपनी आविशक्ता अनुसार किसी भी चित्र को Light, Dark कर सकते हैं. Image मेन्यू पर क्लिक कीजिए. Adjustments पर क्लिक कीजिए. Brightness, Contrast पर क्लिक कीजिए. Brightness के Edit Text पर क्लिक कीजिए. Brightness विकल पर माइनस 35 टाइप कीजिए. Contrast विकल पर माइनस 35 टाइप कीजिए. OK बटन पर क्लिक कीजिए. अब आप सेखेंगे कि Brightness, Contrast कम करने से Image डार्क हो गई है. Next बटन पर क्लिक कीजिए. Color Balance करना Photoshop में Color Balance का इस्तिमाल करके, हम Image में Color की मात्रा को निर्धारित कर सकते हैं. Image मेन्यू पर क्लिक कीजिए. Adjustments पर क्लिक कीजिए. Color Balance पर क्लिक कीजिए. Color Level के Agile Text पर क्लिक करके 30, 40, 30 टाइप कीजिए. OK पर क्लिक कीजिए. Next पर क्लिक कीजिए. Matter टाइप करना Photoshop में पार्थे टाइप करने के लिए Text टूल पर क्लिक कीजिए. पार्थे टाइप करने के लिए Screen पर क्लिक कीजिए. Wonderland Multimedia टाइप कीजिए. पार्थे को चुनने के लिए पार्थे के अरंभ में क्लिक कीजिए. अब Shift की दबा कर पार्थे के प्रारंभ में क्लिक कीजिए. पार्थे का स्वरूप बदलने के लिए Font पर क्लिक कीजिए. Times New Roman P.S.M.T. Font पर क्लिक कीजिए. पार्थे का आकार बदलने के लिए Font Size पर क्लिक कीजिए. 48 Font Size पर क्लिक कीजिए. पार्थे का रंग बदलने के लिए Text Color पर क्लिक कीजिए. लाल रंग को चुनिए. ओके पर क्लिक कीजिए. आपके पार्थे में रंग आ जाता है. क्लिक का बदलने कीजिए.